Hello everybody, welcome back to Parcham. I am Richa Sharma. आज का जो सेशन है वो monthly current affairs November month से डील करता हुआ है। नवंबर खत्म हो चुका है, दिसंबर चल रहा है, फर्स्ट वीक ओवर हो चुका है दिसंबर का भी। तो अभी पिछले कुछ दिनों से हम monthly current affairs सीरीज लेकर के आ रहे हैं और पुराने सभी स्टूडेंट्स को पता है कि फाइव टू सिक्स सेशन में, यूजुअली सिक्स सेशन में हम हर महीने की पूरी कंप्लीट करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं ताकि कोई भी एग्जामिनेशन हो, आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ छूटनी नहीं चाहिए, आपको मल्टीपल सोर्सेज से जाके रेफर नहीं करने की ज़रूरत पड़े। वन डे एग्जाम हो, स्टेट सिविल्स हो, इनफैक्ट यूपीएससी प्रीलिम्स तक की तैयारी काफ़ी सारी आप यहाँ से कर सकते हो। कुछ न्यूज़ आईएएस के लिए ऐसी होंगी जो आपको डिटेल में बाद में पढ़नी पड़ेंगी, पर उसके अलावा कोई भी इंडिया के अंदर एग्जाम हो तो आप यहाँ से अपनी करंट अफेयर को प्रिपेयर कर सकते हो। आज का जो सेशन है वो फोर्थ नंबर का सेशन है। क्या पहले के तीन सेशन देखने पे ही आज का सेशन समझ में आएगा? नहीं, आप यहाँ से शुरू कर सकते हो। अगर प्रीवियस सेशंस मिस आउट हो गए हैं, कवर करना चाहते हो तो ये जो वीडियो का टाइटल दिया हुआ है नीचे उस पर क्लिक कीजिए, मोर में डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट है पूरी की पूरी monthly current affairs की, आप जाकर के बाद में देख सकते हो। ठीक है, तो आज के सेशन में क्या पढ़ेंगे? सो, आज के सेशन में हमें National News को कवर करना है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जितनी भी मिनिस्ट्री से रिलेटेड न्यूज़ होंगी, जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम्स होंगी, जो भी Summits, Conferences, प्रोजेक्ट्स रहे होंगे, वो सब आज की न्यूज़ में हम कवर करेंगे। Very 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 important for all the examination. और उसी के साथ साथ फिर एक लास्ट में एक छोटा सा सेशन हम रखते हैं, सेक्शन होता है ये फाइनेंस और बैंकिंग न्यूज़ का। फाइनेंस और बैंकिंग न्यूज़ अलग से डिटेल में कवर की जाती है, वीकली मोड में भी, मंथली मोड में भी। पायल मैम उसको कवर करते हैं, उसकी अलग से प्लेलिस्ट है, तो बैंकिंग वाले बच्चे वो जाके देख सकते हैं। जो नॉन बैंकिंग बच्चे हैं इतना देख लीजिए, इससे बाहर नहीं आएगा कुछ। ठीक है जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। सो, आप सबसे पहले इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, because I really want my students to do well. अगर हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आपकी मेहनत करना भी बनता है। अगर आप डेली वीकली फॉलो कर रहे हो parcham से, हंड्रेड परसेंट आंसर दे पाओगे। ठीक है, ये इनफैक्ट करंट अफेयर का क्वेश्चन नहीं है, स्टैटिक का क्वेश्चन है। आप कहीं से भी तैयारी कर रहे हो, इसका आंसर आना चाहिए। नहीं आता गूगल कर लो, मेहनत करो, मेहनत करके कुछ ढूंढोगे तो दिमाग में टिका रहेगा। So what is the question, let us see. Which union ministry is the nodal ministry of Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana? अब प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना एक पुरानी स्कीम है, लेकिन वापस न्यूज में आई क्योंकि इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। कोविड के टाइम में इसको लॉन्च किया गया था दो हज़ार बीस के अंदर, लेकिन अब इसको एक्सटेंशन मिल गया तो न्यूज में वापस आई है तो पढ़नी है। आपसे पूछा जा रहा है नोडल मिनिस्ट्री कौन सी, यानी कौन सी मिनिस्ट्री है जो इसका पूरा ऑपरेशन देखेगी कि जो स्कीम है ढंग से चल रही है नहीं। जल्दी से write down in the comment section. अच्छा, काफी सारे बच्चे हैं जो पीडीएफ के बारे में पूछेंगे because a lot many of you study with the help of PDFs. तो जो भी पूरे महीने की करंट अफेयर हम पढ़ते हैं, सिक्स के सिक्स सेक्शंस मिला करके एक सिंगल पीडीएफ आती है, जिसको आप मंथली मैगजीन बोल दीजिए, कंसोलिडेटेड पीडीएफ बोल दीजिए, वो आपको parcham classes डॉट इन पे अवेलेबल होगी। आज डे एंड तक मिल जाएगी क्योंकि हर महीने की सेवेंथ तक ही आपको अवेलेबल होती है इंग्लिश में और दस तारीख तक हिंदी में मिल जाती है इसी वेबसाइट पे।
अगर आप बार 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 पीडीएफ से पढ़ते हो और बार बार खरीदते हो तो बेटर है आप या तो सीए सब्सक्रिप्शन की तरफ मूव कर जाइए, और भी सब्जेक्ट्स चाहिए तो पीडीएफ बैंक की तरफ मूव कर जाइए। ये दोनों आपको parcham ऐप पे मिल जाएंगे, पॉकेट फ्रेंडली भी रहेंगे। हालांकि पीडीएफ भी बहुत सस्ती होती है अपनी, लेकिन फिर भी और कन्वीनियंस हो जाएगी, पॉकेट फ्रेंडली रहेंगे, तो ऐप पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो। ओके, बढ़ते हैं हमारे पहले सेक्शन की तरफ, विच इज़ National News, और उसमें पहली खबर कौन सी आ रही है? कोझिकोड और ग्वालियर से जुड़ी हुई। पिछले सेशन में जाते जाते मैंने आपसे पूछा था कि कौन सी दो सिटीज़ हैं इंडिया से जिनको जगह मिली है यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में, और आंसर क्या हो जाता है? मध्य प्रदेश की ग्वालियर और कोझिकोड फ्रॉम केरला। सो ये दो सिटीज़ हैं जिनको यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में जगह मिली है, और टोटल 55 न्यू सिटीज़ हैं जिनको यूनेस्को ने इस लिस्ट में अभी रिसेंटली शामिल किया है। ठीक है, तो जो भी लिस्ट, जो भी सिटीज़ इसमें शामिल हुई हैं उनको इनवाइट किया जाएगा 2024 के UCCN एनुअल कॉन्फ्रेंस के लिए। अब ये कॉन्फ्रेंस कहाँ होगी, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। तो ये पोर्टुगल में ब्रागा के अंदर की जाएगी और इसकी थीम रहेगी bringing youth to the table for the next decade. अब जो ग्वालियर है ये कौन सी कैटेगरी में ऐड हुआ है UCCN के, और जो कोझिकोड है वो कौन सी कैटेगरी में ऐड हुआ है? ग्वालियर म्यूजिक कैटेगरी के अंदर। ग्वालियर घराना भी होता है ना म्यूजिक में, तो ऐसे याद रख सकते हो। कोझिकोड लिटरेचर कैटेगरी के अंदर ऐड हुआ है। देखो इंडिया से टोटल अब मिलाकर के 8 सिटीज हैं जो UCCN का पार्ट बन चुकी हैं ओवर द ईयर्स। अभी ये दोनों रिसेंट है, उससे पहले श्रीनगर, हैदराबाद, मुंबई, चेन्नई, वाराणसी और जयपुर, और ये इनकी कैटेगरीज रही। ठीक है, तो ये आपको मैंने दे दिया कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन, क्योंकि करंट के साथ साथ स्टैटिक तैयार करना बहुत ज़रूरी होता है। टोटल कितनी कैटेगरीज के अंदर सिटीज़ को ऐड किया जाता है UCCN के थ्रू? टोटल होती है 7 क्रिएटिव कैटेगरीज, यानी उस शहर में कुछ ऐसा क्रिएटिव हो रहा होगा जो बहुत यूनिक है, जो ग्लोबली नॉर्मली बाकी जगहों पे नहीं देखा जाता है, इसलिए इनको जोड़ा जाता है। तो craft and folk art, media art, movie, design, gastronomy. Gastronomy क्या होता है? गैस्ट्रोनॉमी होता है फूड आपके कल्चर से किस तरह से जुड़ा हुआ है, तो कल्चर से जुड़े हुए फूड की जो भी स्टडी और उसकी प्रैक्टिस होती है उसको गैस्ट्रोनॉमी कहा जाता है। लिटरेचर एंड म्यूजिक, ये 7 कैटेगरीज के अंदर UCCN शहरों को, क्रिएटिव सिटीज़ को जोड़ती है। काम क्या होता है इन सिटीज़ का? इन सिटीज़ का काम होता है ये जो भी कर रहे हैं वो शेयर करें बाकी अपने नेटवर्क सिटीज़ के साथ में, ताकि दूसरे लोग भी उनसे सीख सकें। ठीक है, तो ये मेन काम होता है। UCCN की शुरुआत 2004 में हुई थी। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 11, मैंने आपको सारे SDG याद करवाए थे, 17 SDG, उसमें नंबर 11 का SDG क्या था? It was related to sustainable cities and communities, और उसी के तहत ये सारी प्रैक्टिसेस की जाती हैं। ठीक है, तो आगे बढ़े उससे पहले जल्दी से एक 8-9 सेकंड का प्रिल्यूड है, देख के लौटिए ताकि सारे कोर्सेज सब्सक्रिप्शन का आइडिया मिल जाए। I will be waiting on the second news for you.
Alright, so welcome back. Next news है भारत आटा से रिलेटेड। वीट फ्लावर, गेहूं का आटा जो होता है, तो भारत ब्रांड का आटा सरकार ने नए इनिशिएटिव के तौर पे बाजार में लेकर के वो आ गए हैं और उन्होंने इसको कर दिया है लॉन्च। उसका एम आर पी रखा गया है सत्ताईस पॉइंट सत्ताईस रुपये पचास पैसे, यानी twenty seven point five rupees पर केजी, पर केजी, जबकि एवरेज प्राइस मार्केट में जो गेहूं के आटे का है वो thirty five point nine three पर केजी है। तो इससे होगा क्या, सब तक खाने का राशन वगैरह पहुंचा सके, यानी एक्सेसिबिलिटी ब्रॉड हो जाए कंज्यूमर बेस की, हर कोई गेहूं का आटा अफोर्ड कर सके। तो ये भारत ब्रांड का आटा है। नेक्स्ट, जल दिवाली। अगला न्यूज़ क्या है? जल दिवाली एक कैंपेन सरकार ने लॉन्च की थी। तो जल दिवाली कैंपेन क्या है, किसने लॉन्च की, क्यों लॉन्च की, ये जानना हो जाता है जरूरी। Jal Diwali water for women, women for water campaign, यानी कि पानी महिलाओं के लिए ज़्यादा ज़रूरी होता है बिकॉज घर के सारे काम उनको देखने होते हैं और महिला ही पानी को भी अच्छे से संरक्षित कर सकती हैं, समझ सकती हैं, उसका रख रखाव कर सकती हैं। इससे रिलेटेड ये पूरी कैंपेन रही। मिनिस्ट्री कौन सी है? मिनिस्ट्री जल शक्ति नहीं थी इसमें involve. Ministry of housing and urban affairs ने इस कैंपेन को चालू किया था। इनकी फ्लैगशिप स्कीम है Atal mission for rejuvenation and urban transformation, AMRUT mission जिसको हम कहते हैं ना, या अमृत स्कीम, उसके तहत ये कैंपेन लाई गई थी और तीन दिन की कैंपेन बेसिकली थी दिवाली के पहले वाले टाइम की, जिसके अंदर जितनी भी विमेन है उनको वाटर गवर्नेंस यानी वाटर का सही रखरखाव सिखाने के लिए इस कैंपेन को लाया गया था। उनको फर्स्ट हैंड नॉलेज दी गई कि वाटर ट्रीटमेंट प्रोसेस होता किस तरह से है, तो पूरा ये जानकारी वाटर से रिलेटेड, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से रिलेटेड दी गई थी। ये इसका पोस्टर था। देन नई चेतना, एक और कैंपेन, नाम क्या है? Nai Chetna, nation wide campaign to tackle violence against women, violence against women. मैंने आपको जब इंपॉर्टेंट डेज याद करवाए थे निमोनिक से, तो मैंने याद करवाया था 25 नवंबर कॉन्स्टिट्यूशन डे के जस्ट एक दिन पहले होता है international day to eliminate violence against women, और उसी दिन इस कैंपेन को किया गया लॉन्च। समझते हैं इसका 2.0 यानी सेकेंड एडिशन, या आप बोल दीजिए एक नया तरीके से इस कैंपेन को इस बार लॉन्च किया गया। International day for elimination of violence against women 25 November को आता है और इस दिन नई चेतना 2.0 को लॉन्च किया गया। तो नाम से समझ में आ रहा होगा, नई चेतना यानी जो वायलेंस होता है, जेंडर स्पेसिफिक वायलेंस, उसके खिलाफ आवाज़ उठाना, उसके खिलाफ जागरूकता लाना, इसके लिए इस कैंपेन को लाया गया था। एक महीने भर की ये कैंपेन है और जन आंदोलन यानी जन भागीदारी यानी ज़्यादा लोग इससे जुड़े, इस ऑब्जेक्टिव के साथ इस कैंपेन को चालू किया गया। Union minister of rural development, लेकिन सिर्फ एक मिनिस्ट्री इन्वॉल्व नहीं थी, टोटल 9 मिनिस्ट्रीज इस पूरी मुहिम के अंदर इन्वॉल्व हैं। ठीक है, सो रूरल डेवलपमेंट के साथ साथ बहुत सारी और मिनिस्ट्रीज हैं।
लॉन्च किसने किया लेकिन ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, तो लॉन्च किया है union minister of rural development Giriraj Singh ji ने, ठीक है। और उसी के साथ साथ डे एन आर एल एम यानी दीनदयाल अंत्योदय योजना, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन भी साथ में जुड़ा हुआ था, इसलिए इसका फुल फॉर्म यहाँ दे दिया गया है। यूजुअली ना कोई स्कीम हो, कैंपेन हो, तो इनके एब्रीविएटेड फॉर्म्स आते हैं, राइट। तो आपको उनके एक्सपेंडेड वर्जन्स पता होने चाहिए बिकॉज उनसे related question one day exam में अमूमन देखे जाते हैं, यानी जनरली नॉर्मली देखे जाते हैं। Then coming over to one station one product scheme, ये भी पहले से चल रही है पर वापस आई है न्यूज़ के अंदर, क्योंकि अब इसको टोटल अभी कितनी जगहों पर ऑपरेशनल है, 1037 स्टेशंस में ये चल रही है। वन स्टेट वन प्रोडक्ट, जो भी आ, कोई भी राज्य कुछ भी नया बनाता है, कुछ भी अनूठा बनाता है, तो उसको आ, एक एक कियोस्क या एक तरह से एक जगह दी जाती है रेलवे स्टेशंस के ऊपर, और अभी मैं समझाऊंगी कैसे होता है, ताकि वो अपने local crafts, local produce, local जो भी वो कलाकारी करते हैं उनका एक कियोस्क या छोटी सी शॉप मान लीजिए, टेम्प्रेरी शॉप लगा करके उनको बेच सकते हैं और बदले में वो थोड़ा एक किराया दे देते हैं रेलवे स्टेशन को। प्लेटफॉर्म्स पे ये लगाई जाती हैं। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि हर राज्य में, हर डिस्ट्रिक्ट में क्या क्या नया है वो आप एक तरह से शोकेस कर सकते हो। तो one station one product initiative किसका है? सबसे पहला पॉइंट इंडियन रेलवेज का है। किसका है? इंडियन रेलवेज का है। और सेल आउटलेट दिए जाते हैं लोकल्स को ताकि वो अपने इंडिजिनस प्रोडक्ट जो सिर्फ वहीं पे बनाए जाते हैं, उगाए जाते हैं, उनको वहाँ पे शो कर सके। और अब टोटल कितने इस तरह के कियोस्क ऑपरेशनल हैं? वन थाउजेंड से भी ज़्यादा अलग अलग स्टेशंस पे। इसको लॉन्च किया गया था वोकल फॉर लोकल के लिए, यानी जो भी लोकल चीज़ें हैं उनके बारे में वोकल हो सके हम। और ये पायलट स्कीम मार्च 2022 में शुरू की गई थी। ठीक है जी, चलिए अब ये स्कीम का लाइक I told you, इससे फ़ायदा किसको होगा? जो वो फार्मर है, जो वो आर्टिजन है, जो वो क्राफ्ट्समैन है, जो कुछ बना रहा है, उगा रहा है, वो अपना लोकल सामान ला, ला करके सामने, सबके सामने, भीड़ वाली इलाका होता है ना रेलवे स्टेशन, और बहुत सारे टूरिस्ट भी आते हैं, तो सबको जागरूकता मिलेगी, खरीदेंगे। तो इनको टेम्प्रेरी स्टॉल मिलते हैं, कियोस्क मिलके हैं, पंद्रह दिन तक हज़ार रुपये किराया ये रेलवे को देते हैं और पंद्रह दिन तक अपना स्टोर वहाँ पे लगा लेते हैं। चलो जी, अगला आता है NEST initiative. What is this NEST initiative? कौन लेकर के आया है, क्यों लेकर के आया है? ठीक है, तो NEST initiative Indian green building council ने लॉन्च किया है। किसने? Indian green building. Now what is this green building भाई? ग्रीन बिल्डिंग होती है जो आ, कुछ भी नेट यूटिलाइज नहीं कर रही हो नेचर से, या ज़्यादा वेस्टेज नहीं कर रही हो, एनर्जी वेस्टेज भी नहीं कर रही हो, वाटर वेस्टेज भी नहीं कर रही है, एनवायरनमेंट को नुकसान भी नहीं पहुंचा रही है कंस्ट्रक्शन के टाइम में, उसको ग्रीन बिल्डिंग कहा जाता है। और इंडिया में इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल है जो इस चीज़ पे ध्यान रखता है कि जो कंस्ट्रक्शंस वगैरह हो रहे हैं वो उन सारे पैमानों पे खरे उतर रहे हैं नहीं उतर रहे हैं। ठीक है, तो ये एक रेटिंग और सर्टिफिकेशन इनिशिएटिव चालू किया गया है नेस्ट। नेस्ट यानी घोंसला। तो घोंसले में कौन रहता है? परिवार रहता है। तो जो डोमेस्टिक बिल्डिंग्स बनती है ना, वो आ, उनसे रिलेटेड ये सर्टिफिकेशन और रेटिंग प्रोवाइड की जाएगी कि आप आ, का जो डोमेस्टिक कंस्ट्रक्शन है वो हमारे ग्रीन बिल्डिंग पैरामीटर्स के हिसाब से अच्छा या नहीं है, तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। तो sustainable and eco friendly construction domestic housing sector में बढ़ावा देने के लिए नेस्ट इनिशिएटिव लाया गया है। अब ये भी आ जाता है आपका स्टैटिक का एक्स्ट्रा पॉइंट, क्योंकि हमने इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल की बात की, राइट? तो अब इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल क्या है, कब शुरू हुआ, एटसेट्रा एटसेट्रा। सो ये कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री जो है सी आई आई, उसका पार्ट है, 2001 में बना था और सर्टिफिकेशन बॉडी है। ये ग्रीन बिल्डिंग है, कौन बताएगा? ये बताएगा, ठीक है। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ है? हैदराबाद के अंदर है। Then fast track special courts, तो अगली न्यूज़ क्या है? फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट चालू की गई है? नहीं, इनको एक्सटेंशन दिया गया है। फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट चालू हो गए थे 2018-19 के अंदर और ये आ, कब तक के लिए एक्सटेंड किए गए थे? 2023 तक के लिए लास्ट एक्सटेंडेड थे मार्च के लिए। अब इनको बढ़ा करके 2026 तक के लिए एक्सटेंशन मिल गया है। उसी से जुड़ी हुई हम न्यूज़ पढ़ेंगे। Union cabinet approves continuation of fast track special courts up to March 2026। जब निर्भया कांड हुआ था 2012 में, तो 2018 के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि one zero two three special fast track courts setup किए जाएंगे ताकि विमेन सेफ्टी से रिलेटेड जो मुद्दे हैं बहुत लंबे पेंडिंग नहीं रहे, फटाफट फटाफट उनका निपटारा किया जा सके। तो अक्टूबर 2019 के अंदर एक साल के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। इस समय तो डिसीजन आया था और इस समय कमेंस कर दिए गए थे और फिर उनको दो साल के लिए एडिशनल आगे बढ़ाया गया। अब फर्दर उनको एक्सटेंशन मिल गया है टिल थर्टी फर्स्ट मार्च ऑफ 2016। और इसके लिए टोटल फाइनेंशियल आउटले कितना रखा गया है? 1952.23 करोड़ रुपीस रखा गया है। इसी के साथ साथ देखो ये जो फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स है ना, ये पॉक्सो के मामले भी देखती है। तो पॉक्सो क्या होता है? Protection of children from sexual offences act, right. ये 2012 के अंदर पास किया गया था। सो, कोई भी सेक्सुअल मुद्दे अगर होते हैं विमेन रिलेटेड और बच्चों रिलेटेड ज़्यादा देखे जाते हैं तो उन्हीं को टैकल किया जाता है। P M G K A Y extended till 2028। क्या है ये P M G K A Y? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना यही है और इसी से रिलेटेड मैंने आपसे स्टार्टिंग में क्वेश्चन किया था। तो गवर्नमेंट एक्सटेंड्स, मैंने कहा था ना ये न्यूज़ में वापस आई है, इसलिए नहीं कि अभी लॉन्च हुई है, लॉन्च पहले हो गई थी, 2020 में हो गई थी, कोविड के टाइम जो खाने वाने की प्रॉब्लम आ रही थी, राशन नहीं पहुंच पा रहा था, उसके लिए चालू की गई थी गरीब तबके के लोगों के लिए, पर इसको एक्सटेंशन मिलता रहा। तो फर्दर एक्सटेंशन मिला है। Government extends P M G K A Y scheme for five more years. कितने साल? पाँच साल और बढ़ा दिया है। 11.8 लाख करोड़ की कॉस्ट इसके लिए डिसाइड की गई है।
इसके तहत क्या दिया जाता है? इसके तहत पाँच केजी राशन हर महीने दिया जाता है गरीब परिवारों को और इस बार जो एक्सटेंशन है एक जनवरी 2024 से लागू हो जाएगा। ये जो पीएमजीकेएवाई है ये भी एक अम्ब्रेला स्कीम का पार्ट है और वो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज। पैकेज, राहत पैकेज जो होता है, रादर अम्ब्रेला स्कीम बोलना गलत हो जाएगा, राहत पैकेज जो होता है उसका पार्ट है, जिसमें जो कोविड नाइन्टीन के दौरान दिक्कतें आ रही थी उसके लिए इसको लॉन्च किया गया था। नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है? पूछा था ना मैंने आपसे, नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। और ये जो स्कीम है ये 26 मार्च 2020 को लागू की गई थी। प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान जन मन योजना, अरे वाह, ये तो हमारा शेड एकदम मैच हो गया। <laughs> जन मन योजना, तो ये नई स्कीम है जी, अच्छे से पकड़ लीजिएगा। इसका फुल फॉर्म भी, इसके जो भी पॉइंटर्स मैं बताऊंगी वो भी पॉइंटर्स, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स आपको ये पोस्टर पे लिखे हुए दिख जाएंगे, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। तो कैबिनेट का डिसीजन आ चुका है कि प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान अप्रूव हो चुका है कि हाँ जी लागू करिए। इसका अनाउंसमेंट कब हुआ था? हम I think हम इंपॉर्टेंट डेज नहीं, हम हम I think उसका अगला वाला वीडियो पढ़ रहे थे या फिर हम स्टेट वीडियो पढ़ रहे थे जिसमें हमने बोला था कि जो जनजातीय गौरव दिवस आता है पंद्रह नवंबर, उस दिन अनाउंसमेंट किया था पीएम मोदी साहब ने कि भाई इस तरह की कोई हम लेकर के आएंगे बेनिफिट स्कीम पीवीटीजीज के लिए, पर्टिकुलरली वल्नरेबल जो ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं उनके लिए, और अब ये आ गई है और इसका नाम है जनमन। ठीक है, तो सोशो इकोनॉमिकली बिल्कुल पुअर जो पीवीटीजीज होते हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स जिनका कहीं भी ढंग से मेंशन नहीं होता, उन तक सोशल बेनिफिट्स भी नहीं पहुंच पाते हैं, तो 18 स्टेट्स एंड अंडमान निकोबार के जो पीवीटीजीज हैं उन तक बेनिफिट पहुंचेंगे। 28 लाख से भी ज़्यादा लोग इसके अंदर कवर होंगे एंड 11 क्रिटिकल इंटरवेंशंस किए जाएंगे जिसमें पक्का घर, road connectivity, water supply, education, बहुत सारी चीज़ें अभी हम देखेंगे। ठीक है, मोटे मोटे तौर पे समझ में आ गया। चलो, union cabinet approves PM Janman scheme. Union cabinet को चेयर कौन करेगा? किसने किया? पीएम मोदी जी ने किया। ठीक है, ट्राइबल वेलफेयर के लिए तो प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान ट्राइबल कम्युनिटीज को सपोर्ट करने के लिए बजट कितना रखा गया? चौबीस हजार करोड़ का बजट रखा गया। इसमें 75 ट्राइबल कम्युनिटीज जो कि पीवीटीजीज में आती हैं उन तक ये सहायता पहुंचेगी। और इसका जो अनाउंसमेंट था वो झारखंड में खूंटी, जो 15 नवंबर को जब पीएम मोदी वहां थे तब उन्होंने किया था। इसके अंदर क्रूशियल इंटरवेंशंस कौन कौन से हैं? तीन चार तो हमने वहां देख ली, देख लीजिए। Permanent housing, road connectivity, water, mobile medical units हो गई, हॉस्टल, आंगनवाड़ी फैसिलिटीज, इलेक्ट्रिसिटी, बहुत सारी और स्ट्रीट लाइट एटसेट्रा एटसेट्रा। और ये जो चौबीस हज़ार सौ, मतलब अगर आप प्रिसाइसली देखो तो चौबीस हज़ार वन हंड्रेड करोड़ का बजट है, जिसमें से पंद्रह हज़ार three three six crore central government से जाएगा। Ayushman Bharat health and wellness centre, सुंदर सा दिख रहा है Ayushman Bharat health and wellness centre. क्या है अब इसकी कहानी वो देखते हैं। तो Ayushman Bharat health and wellness centre जो है उसका नामकरण दूसरा हो गया है भाई, नाम चेंज हो गया है, है ना। जैसे टेंथ के बाद कई बच्चे नेम चेंज नहीं, टेंथ के पहले कई बच्चे नेम चेंज कर लेते हैं, राइट। तो ऐसे इसका नेम चेंज हो गया है। इसका नया नाम क्या है? आयुष्मान आरोग्य मंदिर। मंदिर हो गया अब ये, हेल्थ का मंदिर हो गया, आयुष्मान आरोग्य मंदिर। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री है, उसने लेटर वेटर पहुंचा दी सारे स्टेट यूनियन टेरिटरी में कि भाई ये जो रीब्रांडिंग हमने की है ये इस साल के एंड तक लागू हो जानी चाहिए, कहीं भी अब हमें पुराना नाम नहीं, ये आयुष्मान आरोग्य मंदिर ही दिखना चाहिए। और इसी के साथ साथ इसको एक टैगलाइन भी मिली है। क्या है टैगलाइन? आरोग्यम परमम धनम, यानी सबसे पहला जो धन है वो क्या है? आरोग्य है, यानी अच्छी हेल्थ है, बीमारी लेस हेल्थ है। So Ayushman Bharat health and wellness centres जो थे, या अब जो हम बोलेंगे आयुष्मान आरोग्य मंदिर, वो किसका पार्ट है? वो आयुष्मान भारत जो हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम चलता है ना इंडिया का, उसी के तहत खोले जाते हैं। और क्योंकि अब हम आयुष्मान भारत की बात कर रहे हैं तो यहीं पे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की भी बात कर लेते हैं, बिकॉज हेल्थ से जुड़ी हुई ये योजना है जो चल रही है, पीएम जय, पीएम जय जन आरोग्य योजना। सो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना A B P M J A Y को 2018 के अंदर रांची झारखंड से लॉन्च किया गया था। और इसका नाम पहले कुछ और था, इसको पहले नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन स्कीम कहते थे। 2018 के अंदर, ठीक है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना जो कि 2008 में लॉन्च हुई थी, उसको मर्ज कर दिया गया नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन स्कीम के साथ, और इन दोनों को रीब्रांड कर दिया गया। किस तरह से? इस तरह से, A B P M J A Y, ठीक है जी। So A B P M J A Y जो 2018 में लॉन्च हुई, वो इस नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन और ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना का मिला जुला रूप हमारे सामने आया था। ओके, आगे बढ़े उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, बहुत संक्षेप यानी बहुत ब्रीफ में मैं आपको दूंगी कि एसएससी का जनरल अवेयरनेस टारगेट 2024 बैच चल रहा है parcham ऐप के ऊपर, जिसमें रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, लाइव प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन भी मिल जाएंगे, पीडीएफ मिल जाएंगे, पीवाईक्यूज मिल जाएंगे, मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, और किससे related, history, geography, polity, economy, science, current नहीं स्टैटिक जीके, इन सबसे रिलेटेड करंट अफेयर तो आप प्लेटफॉर्म से ही तैयार कर रहे हो और बहुत अच्छे से कर रहे हो। सो, ये पूरा जो जनरल अवेयरनेस कोर्स है ये आप एक्सेस कर सकते हो parcham ऐप पे जाकर के। वहाँ पे मैंने एक इंट्रोडक्टरी वीडियो बना रखा है पूरे कोर्स के बारे में, देख लीजिएगा, सब समझ में आ जाएगा। आपको कोर्स का टाइम टेबल मिल जाएगा, कौन कौन से लेक्चर कब कब डाले जा रहे हैं, बिकॉज ये टारगेट करता है 2024-25 के कैलेंडर को। तो ये जो पूरा कोर्स है जाकर के आपका फिनिश होगा मार्च अप्रैल, अप्रैल तक आप मान के चलिए, राइट। तो आप उसका शेड्यूल देख लीजिएगा, आप इंट्रोडक्टरी लेक्चर देख लीजिएगा, फ्री लेक्चर्स इसमें काफ़ी सारे आपको मिल जाएंगे, वो फ्री लेक्चर्स जा करके देख लीजिएगा। अच्छा लगता है, फैकल्टी से वैसे आप परिचित हो, फिर भी आपको अच्छा लगे ना लगे देख लीजिए और फिर डिसाइड कीजिएगा whether you want to buy it. और इंडिविजुअल कोर्सेज भी अवेलेबल है, मैंने तीन का ही पोस्टर डाला है, बाकी सारे सब्जेक्ट्स के भी इंडिविजुअल कोर्सेज अवेलेबल है। स्ट्रैटेजी के मैं ले रही हूँ, काफ़ी दो लेक्चर, दो सब्जेक्ट्स हैं पायल मैम डील कर रहे हैं, दो पूजा मैम डील कर रहे हैं, so and so on and so forth. ठीक है जी।
कोई भी डाउट क्वेरी कंसर्न होता है तो ये व्हाट्सएप और कॉलिंग नंबर है, इस टाइम इन दिनों आप कॉल कर सकते हो, आपको सारी सपोर्ट जो है वो मिल जाएगा। और भी बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ पे आप संपर्क कर सकते हो, आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। हालांकि अगर आपके कोई क्रिटिकल इश्यूज हैं तो यहाँ मत लिखिए, बिकॉज यहाँ आपके कमेंट देखने में कई बार कई बार डिले हो सकता है। और तो आप आ, मेल कर सकते हो parcham classes zero six at Gmail dot com पे, आप ऐप चैट में चैट कर सकते हो, वो बहुत प्रॉम्प्टली रिस्पॉन्ड वहाँ किया जाएगा, इस नंबर पे बहुत प्रॉम्प्टली रिस्पॉन्ड किया जाएगा, मेल पे भी बहुत प्रॉम्प्टली रिस्पॉन्ड किया जाएगा। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़े। One nation one registration platform, तो नेशनल मेडिकल कमीशन जो है ना इंडिया का, आ, वो लेकर के आ रहा है one nation one registration platform. इसमें होगा क्या, डॉक्टर्स के लिए लॉन्च किया जाना है, अभी हुआ नहीं है। इसका मेन एम है कि भाई जितने भी डॉक्टर्स हैं वो जब पढ़ रहे हैं उसी टाइम उनका जैसे हमारा आधार होता है ना, इसी तरह से इनका एक रजिस्ट्रेशन नंबर हो जाए, फिर इन्होंने जो भी पढ़ा, जहाँ से भी पढ़ा, जो भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, सब कुछ एक जगह मिल जाए, ताकि you can know your doctor well. तो जो रेड टेपिज्म होता है, यानी लाल फीताशाह, यानी चीज़ों में डिले होता है, बार बार आप रजिस्टर करवाओ, टाइम लगता है एक्सेट्रा, वो सब खत्म हो जाए। सो एनएमआर जो है नेशनल मेडिकल कमीशन, वो सुपरसीड कर जाएगा अभी के इंडियन मेडिकल रजिस्टर को, ठीक है, और पब्लिकली एक्सेसिबल होगा, हर कोई देख सकता है कि कौन कौन डॉक्टर है, उनका क्या क्या पूरा कच्चा चिट्ठा मिल जाएगा। सो उसमें उनका U I D, registration number, name और प्लेस कहाँ वो काम करते हैं, क्वालिफिकेशन क्या है, स्पेशलाइजेशन क्या है, everything will be pretty much visible. National medical commission की हम बात करें तो इसको नेशनल मेडिकल कमीशन एक्ट 2019 के तहत कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और इसने एमसीआई को रिप्लेस किया। मेन के काम क्या है, मेडिकल से रिलेटेड जो एजुकेशन और प्रोफेशनल्स हैं उनको, उनकी सारी चीज़ों को रेगुलेट करता है और नई दिल्ली में हेडक्वार्टर्ड है। Vision India at the rate twenty forty seven plan, दो हज़ार सैंतालीस में ट्वेंटी फोर्टी सेवन के अंदर इंडिया किस तरह का हो, हमारा विजन जो है उससे रिलेटेड अब न्यूज़ आप कुछ देखेंगे। तो नीति आयोग के जो सीईओ हैं बीवीआर सुब्रमण्यम जी, उन्होंने कहा कि जो ड्राफ्ट है ना, यानी जो एक बार का जो कच्चा चिट्ठा हम बोलेंगे, vision India vision at the rate twenty forty seven का ड्राफ्ट जो है वो बन करके दिसंबर 2023 में सामने आ जाएगा, विल बी रेडी। और इंडिया का ये जो ड्राफ्ट, ये जो विजन है 2047 का, ये विजन देखता है कि इंडिया डेवलप्ड नेशन बन चुका हो तब तक, ठीक है। तो इसका एम क्या है कि हम एक डेवलप्ड इकोनॉमी बन चुके हों और ये विकसित भारत जो हम बोलते हैं विजन इंडिया विकसित भारत, दिसंबर 2021 में सबसे पहले विजन में या बातों में लाया गया था पीएम मोदी जी के द्वारा। अब जो प्रिलिमिनरी रिजल्ट है, नीति आयोग क्या करता है कि भाई फोरकास्टिंग भी करता है कि जिस तरह से अभी इकोनॉमी वर्क कर रही है, फोरकास्ट कैसे आ रहे हैं, 2047 तक हम कहाँ कितने पहुंच चुके होंगे। तो इंडिया के जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 8.67 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स पहुंच चुके होंगे 2047 में। और इंपोर्ट्स की हम बात करें तो twelve point twelve, twelve point one two trillion dollars तक का हमारा इंपोर्ट वैल्यू कर रहा होगा। इंडिया की जो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, यानी एवरेज कितना जिएंगे लोग, तो वो अभी 2021 की हम बात करें तो 67.2 है, बढ़कर के 71.8 हो जाएगा। ज़्यादा जिएंगे लोग expectancy because of course facilities better हो जाएंगी। और लिटरेसी रेट जो कि 2021 में 77.8% है, वो बढ़ के 89.8% हो जाएगा, ऐसा नीति आयोग का फोरकास्ट या प्रिडिक्शन आया है। ये देख लीजिए, ये क्रक्स आपको यहीं पे दिख जाएगा। ग्रोथ प्लान जो दिख रहा है कि हमें, हमें किस तरह काम करना है या तब तक हमें कहाँ पहुंचाना है चीज़ों को, हो जाएगा बोलिए या जहाँ तक हमें पहुंचाना है, दोनों में से आप कैसे भी इसको ले सकते हो। तो ये सारे इंडिकेटर्स हैं, एक्सपोर्ट कहाँ तक पहुँच, पहुंचाने हैं या पहुंच जाएंगे, import, investment, saving, then GDP etcetera is given for better understanding. ठीक है, अगले न्यूज़ पर चले, कोई ऑप्शन है? चलना ही। UPSC tightens guidelines for appointment of state DGPs, Director General of Police जो है, जो स्टेट के जो डीजीपीज हैं उनके अपॉइंटमेंट के लिए अब थोड़े कड़े निर्देश आ गए हैं, तो गाइडलाइंस को और टाइटन कर दिया है यूपीएससी ने। क्यों किया है? क्योंकि काफ़ी सारी समस्याएं थी, वो अभी मैं बताऊंगी। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि भाई क्या टाइटन किया है, किस तरह से गाइडलाइंस में बदलाव आया है। तो पहला तो यह है कि जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं जो कि स्टेट डीजीपी बन सकते हैं, जब उनको डीजीपी बनाया जाए तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि दो महीने में रिटायरमेंट का टाइम आ गया उनका, नहीं, कम से कम छः महीने होने चाहिए कार्यकाल सर्विस करने लायक उनके पास सिक्स मंथ्स मिनिमम होने चाहिए, तभी आप उनका अपॉइंटमेंट कीजिए डीजीपी पे, वरना मत कीजिए। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट ये आ जाता है। इससे होगा क्या भाई, जब एक दो महीने के लिए किसी को आप बनाते हो ना वो काम कर पाता है ना काम हो पाता है, उनके आने से इंडक्शन वगैरह में सब में टाइम निकल जाता है। तो बेटर है कि लीडिंग पोजिशन है तो हम शॉर्ट टेन्योर्स को प्रिवेंट करें। उसके अलावा गाइडलाइंस क्या बोलती हैं, मिनिमम 25 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए स्टेट डीजीपी बनने के लिए, पहले 30 इयर्स, ठीक है। देन uh, उसके अलावा जो आप शॉर्टलिस्ट करोगे, भाई डीजीपी तो स्टेट का एक ही बनेगा, लेकिन शॉर्टलिस्टिंग कितनों की होगी, तीन की मैक्सिमम हो सकती है। ऐसा नहीं आप पाँच पाँच दस दस की शॉर्टलिस्टिंग कर लो, तीन की होगी, कुछ केसेस में दो की शॉर्टलिस्टिंग आप कर सकते हो। फिर एक एम्पैनलमेंट कमेटी का निर्माण किया जाएगा, वो डिसाइड करेगी कि भाई कौन सा ऑफिसर है जो डीजीपी के लिए प्रमोट किया जाएगा, और ये कंप्लीटली मेरिट बेस्ड होगा, सीनियॉरिटी बेसिस नहीं होगा। आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को आजकल देख लीजिए तो वहाँ पे जो प्रमोशन है वो आपके परफॉर्मेंस बेस्ड या मेरिट बेस्ड ही किए जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप सीनियर हो तो आप काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो आपको प्रमोशन मिलना चाहिए। लेकिन इस बात को लेकर के कई जगह हो हल्ला होता है, हम सीनियर थे हमें प्रमोट नहीं किया किसी और को कर दिया। तो बहुत क्लियर कर दिया गया है कि एक एम्पैनलमेंट कमेटी बनेगी जिसको हेड कौन करेगा, यूपीएससी के चेयरमैन उसको हेड करेंगे, उसके अलावा काफ़ी सारे लोग उसमें होंगे। और जो तीन आपने शॉर्टलिस्ट किए हैं ऑफिसर्स डीजीपी बनने के लिए, उनको मेरिट के बेसिस पे डीजीपी बनाया जाएगा, सीनियॉरिटी के बेसिस पे नहीं। उसके अलावा फिक्स टेन्योर दो साल की होगी डीजीपी की, ठीक है। जैसे कई बार बीच में ही चेंज कर दिया जाता है या उनका दो साल पूरा नहीं हुआ और उनको एक्सटेंशन दे दिया जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। दो साल तक पोस्ट तो कंप्लीट होनी ही होनी चाहिए, ठीक है जी।
अब ये बैकग्राउंड है, थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना जरूरी है। अच्छा, उससे पहले प्रॉब्लम समझ लो, बैकग्राउंड अभी देखते हैं। तो ये चेंजेस क्यों लाए गए? क्योंकि कुछ ना कुछ अभी करंटली इशू चल रहे होंगे, जब तक कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होती है बदलाव नहीं लाया जाता है। तो सबसे पहला तो इंटरिम स्टेटस। कई बार इंटरिम डीजीपीज बना दिए जाते हैं, प्रॉपर अपॉइंटमेंट ही नहीं होता, वो इंटरिम करते करते सालों निकाल लेते, रिटायर हो जाते हैं। तो इंटरिम स्टेटस जो होता है ना वो नहीं होना चाहिए। सीनियरिटी वर्सेस मेरिट पे कई बार इश्यूज आते हैं कि सीनियरिटी पे प्रमोट कर दिया या मेरिट पे प्रमोट कर दिया एटसेट्रा, तो वो क्लियर हो जाएगा। एंड एक्सटेंशन ऑफ टेन्योर जो होता है, जो एक्सटेंशन है कई बार दो साल से ज़्यादा फर्दर एक्सटेंशन दे दिया जाता है एंड ऑल, तो वो भी नहीं होना चाहिए। अब अगर हम यूपीएससी की बात करें, क्या पहली बार ये गाइडलाइंस आई हैं डीजीपी के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड? नो, इससे पहले फर्स्ट फ्रेम गाइडलाइंस जो आई थी for appointment of state DGP 2009 के अंदर आई थी, जब सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था पुलिस रिफॉर्म्स पे, Prakash Singh versus Union of India वाला, ठीक है, तब पहली बार आई थी guidelines. Then what is ENCORE? अब ये एनकोर क्या है, किससे रिलेटेड है, क्यों है? सो, इसका रिलेशन है हमारे ईसीआई यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से। सो, ये एक सॉफ्टवेयर है, इन हाउस सॉफ्टवेयर जो election commission of India use करता है कैंडिडेट और इलेक्शन के मैनेजमेंट से रिलेटेड। भाई वोटिंग वगैरह हो गई या वोट्स लेकर के आप वापस आओगे तो क्या करोगे, उसको मैनेज कैसे करोगे, काउंटिंग कैसे होगी, सारी चीज़ें, तो उसमें एनकोर हेल्प करेगा। इसका फुल फॉर्म क्या है, इंपॉर्टेंट है भाई एनकोर का full form, enabling communications on real time environment, right. So election commission, तो जो रिटर्निंग ऑफिसर्स होते हैं to process candidate nomination, affidavit, voter turnout, counting result, data management, ये सब करने में एनकोर मदद करने वाला है। ईसीआई की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यानी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत बनाई गई है। ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 को ये एग्जिस्टेंस में आती है। MOU sign between election commission and education ministry. MOU की कॉपी भी दे दी आपको, पढ़ लो। <laughs> सो एमओयू साइन हुआ है एजुकेशन मिनिस्ट्री और इलेक्शन कमीशन के बीच में। क्यों हुआ होगा? एजुकेशन मिनिस्ट्री तो भाई एनसीईआरटी किताबों के अंदर इलेक्शन से रिलेटेड प्रोसेस और कैसे क्या होता है, इलेक्टोरल लिटरेसी बच्चों को देने के लिए classes six to twelve in all schools NCERT किताबों के अंदर एक करिकुलम डाला जाए, इसके लिए एमओयू हुआ है। तो ECI, election commission of India ने साइन किया है memorandum of understanding ministry of education के साथ में to bring electoral literacy to classrooms across the country. तो जो सेंट्रल स्कूल्स हैं उनमें तो होगा ही, स्टेट वालों को भी अपील की जाएगी कि भाई आप भी डालिए। ओके, बस इतनी सी बात है, आगे चलो। सो राइट टू वोट, अच्छा आप कुछ स्टैटिक पॉइंट्स देख लीजिए कि राइट टू वोट जो है वो कौन से आर्टिकल में निहित है भाई? राइट टू वोट आर्टिकल 326 के अंदर लिखा गया है। ये universal declaration of human rights है 1948 से। देन वोटिंग एज जो थी पहले 21 साल हुआ करती थी, वो घटा करके 18 ईयर्स हुई है sixty first constitutional amendment of 1988 के तहत। This is an important point, okay. Then the ये जो बिल था वो एनफोर्समेंट में 1989 से आया। Costa Serena, now what is this Costa Serena? What is this Costa Serena? Mumbai के अंदर भारत का पहला इंटरनेशनल क्रूज लाइनर पानी पे उतारा गया है and that is Costa Serena. So Union Ministry of Port Shipping and Waterways जो है यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल जी, उन्होंने लॉन्च किया डोमेस्टिक सेलिंग के लिए, यानी ऐसा नहीं कि इंटरनेशनली लेके जाएगा नहीं, डोमेस्टिक सेलिंग के लिए कोस्टा सेरीना जो कि पहला इंटरनेशनल क्रूज लाइनर है इंडिया में, इंटरनेशनली बना हुआ जो हमने यहाँ लॉन्च किया है। 50 मिलियन क्रूज पैसेंजर्स जो है इंडिया में, उन टारगेट ये है कि भाई क्रूज पैसेंजर्स जो है वो 50 मिलियन तक पहुंच जाएं बाय द ईयर 2047। ठीक है, चलो। India's first WiFi 6 ready broadband network, जो वाईफाई 6 पे फंक्शनल होता है, तो वो कौन सा है? नोकिया ने कोलैबोरेट किया है टाटा प्ले फाइबर के साथ और उन्होंने अनवील किया है कंट्री का WiFi 6 ready broadband network. Then NMDC, National Mineral Development Corporation, NMDC inaugurates its first gold mine, Mount Celia Gold Operation. So NMDC जो है इंडिया का, उसने ऑस्ट्रेलिया के अंदर अपनी पहली गोल्ड माइन इनॉग्रेट की है माउंट सीलिया गोल्ड ऑपरेशन के नाम से। एंड uh, नागेंद्र नाथ सिन्हा जो है सेक्रेटरी हैं मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के, उन्होंने अनवील किया। फाउंडेशन स्टोन अभी रखा गया है, मतलब अब उस पर काम चालू होगा। ठीक है, माउंट सीलिया गोल्ड प्रोजेक्ट जो कि वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर लोकेटेड है यहाँ पे। And this marks NMDC's first venture into gold mining. Gold mining में ये इनका पहला एक्सपीरियंस है जो कि शुरू किया जा रहा है। नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की बात करें तो कंट्री का लार्जेस्ट आयरन ओर प्रोड्यूसर है, अब गोल्ड प्रोड्यूस करेगा, है ना। हैदराबाद बेस्ड है, 1958 से काम कर रहा है और ये नवरत्न कैटेगरी की सीपीएसई है। कृषि 24/7, अब ये क्या है? किसी न्यूज़ चैनल का नाम लग रहा है ना? हाँ, लेकिन ये न्यूज़ चैनल नहीं है, ये एक एआई पावर्ड सोल्यूशन है ऑटोमेटेड एग्रीकल्चरल न्यूज़ को खोद के निकालने का। यानी कि किसी भी न्यूज़ प्लेटफॉर्म या ऑनलाइन न्यूज़पेपर्स वगैरह से कृषि से जुड़ी हुई, कृषि यानी खेती से या एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई जो भी इंपॉर्टेंट खबरें होंगी, कीवर्ड्स होंगे, हाईलाइट्स होंगे, सब निकाल करके उसकी रिपोर्ट बना करके और मिनिस्ट्री को पकड़ा देगा ताकि वो फटाफट डिसीजंस ले सके। दिस इज कृषि 24/7। आगे बात समझ में? चलो, सो यूनियन एग्रीकल्चरल मिनिस्ट्री ने कोलैबोरेट किया है Wadhwani Institute of Agricultural Artificial Intelligence यानी वाधवाई एआई से, वाधवानी एआई से, और डेवलप किया है कृषि 24/7। तो फर्स्ट एवर पहला एआई पावर्ड सोल्यूशन है ऑटोमेटेड एग्रीकल्चरल न्यूज़ को मॉनिटर और एनालाइज एनालाइज करने का। और इसके लिए सपोर्ट कौन दे रहा है? गूगल डॉट ओ आर जी, क्योंकि न्यूज़ तो सारी वहीं से उठाई जाएगी, राइट। सो सारे न्यूज़ आर्टिकल को स्कैन करेगा, वो किसी भी भाषा में हो, अलग अलग लैंग्वेजेस में, और वो इंग्लिश के अंदर उसको ट्रांसलेट करके सारी इन्फॉर्मेशन का क्रक्स दे दे।
SC bans fire crackers containing containing barium. नई बात नहीं है, पर बेचारे सुप्रीम कोर्ट को भी क्लैरिफाई करना पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट ने एक अपना निर्देश जारी किया था और उन्होंने कहा था 2021 में कि मैंने भाई आपको एक डायरेक्टिव दिया था कि ऐसे जो भी पटाखे जिनमें बेरियम होता है, कहाँ लिखा है मैंने पता नहीं, ठीक है, जिनमें बेरियम होता है वो बैन हो जाने चाहिए। सिर्फ आप ग्रीन क्रैकर्स जो होते हैं वो आप फोड़िए और जो इम्प्रूव्ड क्रैकर्स होते हैं जिनमें एमिशंस कम होते हैं उनको फोड़िए। ऐसा नहीं हमने दिल्ली के लिए गया, हमने तो पूरे भारत के लिए गया। तो बेचारा सुप्रीम कोर्ट भी ये एक्सप्लेनेशन या एक डायरेक्टिव दे रहा है, ban on use of barium and other prohibited chemicals. Supreme Court of India ने डायरेक्टिव जो इशू किया था वो अप्लाई करता है पूरे कंट्री को भाई, ठीक है, सिर्फ दिल्ली की बात नहीं चल रही है। अच्छा, सो उससे पहले तो ये तो बेरियम वाला किस्सा हुआ 2021 का। उससे पहले अक्टूबर 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने बैन किया था आ, ऐसे क्रैकर्स को, सभी क्रैकर्स को rather except green crackers and improved crackers, right. और जॉइंट क्रैकर्स भी बैन बैन किए गए थे। वो जो हम बोलते हैं ना लड़, क्या होते हैं वो, लड़ी लगाते हैं, लड़ी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वो धागों से बंधे रहते हैं, फट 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 फूटते ही जाते हैं। सो वो भी, और नॉइज़ लेवल के ऊपर भी पाबंदी लगाई थी कि भाई परमिसिबल लिमिट्स में ही पटाखों का नॉइज़ लेवल होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। और 2020 में तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने बैन कर रखा है किसी भी तरह का जो पटाखा है वो एनसीआर में नहीं होना चाहिए, पर्टिकुलरली अगर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। और कुछ कुछ केसेस में थोड़ी बहुत ढील दे भी दी जाती है। दिल्ली की बात करें तो सीजेआई यानी chief justice of India inaugurates Mitti cafe in Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट में खोला गया है मिट्टी कैफे। क्या है मिट्टी कैफे, किसने शुरू किया पहली बार मिट्टी कैफे? तो मिट्टी कैफे को बना फाउंड किया गया था एलिना अलम के द्वारा 2017 में। इसकी खास बात क्या है? इसकी खास बात है कि यहाँ पे उन्हीं लोगों को ट्रेनिंग करके काम पे रखा जाता है जिनको फिजिकल, मेंटल या साइकियाट्रिक डिसेबिलिटीज़ होती हैं, कोई ना कोई बीमारी से ऐसे वो ग्रस्त होते हैं, वही लोग मिट्टी कैफे चला रहे होते हैं। तो मिट्टी कैफे सुप्रीम कोर्ट में भी इनॉग्रेट किया चंद्रचूड़ जी ने। आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज, आईना, ये आईना दिखाएंगे जो भी अर्बन लोकल बॉडीज हैं, है ना, वो जो भी काम कर रहे हैं अपने एरिया के बेटरमेंट के लिए, whatever initiative they are taking, तो वो ये सेम आईना दूसरों को दिखा सकें, दूसरे यूएलबीज को, अर्बन लोकल बॉडीज को दिखा सकें। तो ये एक तरह का ministry of housing and urban affairs का एक इनिशिएटिव है जो कि एक पोर्टल के फॉर्म में उन्होंने लॉन्च किया है। जो भी यूएलबीज हैं अपनी इच्छा से अपने अपने सारे काम वाम और जो भी वो इनिशिएटिव ले रही है वो शेयर कर सकते हैं, बाकी लोग उनको देख करके प्रेरणा लेके वो भी ये काम कर सकते हैं, ठीक है। Nodal ministry, ministry of housing and urban affairs. Ninth India International Science Festival to be held in Faridabad, Haryana. कब? जनवरी के अंदर। बस इतनी सी खबर है ये। ओके, आगे चलते हैं, कहाँ चले गए? Alright, GAIL completes world's inaugural ship to ship LNG transfer.
So GAIL, that is Gas Authority of India Limited जो है, उसने दुनिया का पहला ship to ship LNG transfer पूरा किया है। जो कार्गो था वो शिप टू शिप बिना पोर्ट वोर्ट पे आए ट्रांसफरिंग हो गई है इसकी। तो एलएनजी क्या होती है भाई? लिक्विफाइड नेचुरल गैस होती है। तो एलएनजी कार्गो जो था वो गेल ने ट्रांसफर किया दूसरे चार्टर्ड वेसल पे जिसका नाम था Al Gharrafa of Qatar gas. So Qatar का एक चार्टर था, मतलब हम बोलते हैं वेसल था, और एक गेल का था। गेल वालों ने हायर किया था, किराए पे लिया था कैस्टेलो डे सैंटिस्टेबैन को, नाम याद रखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो बस इनका ट्रांसफ़र हो गया, काफ़ी पैसे बच गए क्योंकि पोर्ट वोर्ट तक जाते फिर सारा काम करते। So USD 1 million optimise gain मिला है इस कार्यक्रम से पूरे दोनों पार्टीज को। CDB, that is Coconut Development Board. Coconut Development Board कहाँ है ये? केरला के अंदर है, ठीक है। So Kozhikode. So CDB launches Hello Nariyal call centre. Hello Nariyal ये कॉल सेंटर का नाम है और Hello Nariyal Friends of Coconut Trees FOCT call centre facility शुरू की गई है केरला के अंदर, ताकि जितने भी फार्मर्स वगैरह इसमें जुड़े हुए हैं उनको अगर कोई भी डाउट आता है हार्वेस्टिंग मैनेजमेंट से रिलेटेड वो अपने सवाल पूछ सकते हैं। केरला के अंदर है और हेडक्वार्टर इसकी कोची के अंदर। इंटरनेशनल इवेंट संभव, संभव क्या है? एक इंटरनेशनल इवेंट है पर किससे जुड़ा हुआ है, कहाँ होगा, कौन करेगा? सो, दो दिन का एक इंटरनेशनल इवेंट है संभव 2023। दिव्यांग जो आर्टिस्ट होते हैं, फिजिकली मेंटली चैलेंज जो होते हैं, वो इसको ऑर्गेनाइज करेंगे दिल्ली के अंदर। और आ, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसको हेल्प करेगी, एसोसिएशन हेल्प करेगी ऑर्गेनाइजिंग में? Alpana, Association of Learning Performing Arts and Normative Action Society. इसका फुल फॉर्म इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अग्नि आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य इनिशिएटिव, अग्नि का फुल फॉर्म, अग्नि क्या है? एक तो आग होती है, वो नहीं है। आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य इनिशिएटिव जो है वो बेसिकली जो भी आयुर्वेद से जुड़े हुए प्रैक्टिशनर्स हैं उनको रिसर्च में और बढ़ावा देने के लिए है और उनकी रिसर्च फैक्ट बेस्ड हो सके, प्रूफ बेस्ड हो सके, उसके लिए initiative Central Council for Research Ayurvedic Sciences CCRAS लेकर के आया है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंडर में, ठीक है। तो इसका मेन काम क्या है या मेन इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? जो फिजिशियंस जो प्रैक्टिस कर रहे हैं आयुर्वेद को, उनको उनको रिसर्च में और प्रमोशन दिया जाए ताकि साइंटिफिक वैलिडेशन वो प्रूव कर सके कि देखो आयुर्वेद से ऐसा होता है। लाइक लाइक जैसे हम बात करें एलोपैथी की, एलोपैथी इतनी पॉपुलर क्यों है? बिकॉज साइंटिफिक रिसर्च उसके ऊपर काफ़ी करना की गई, एक्सपेरिमेंट्स बहुत किए गए लैब्स के अंदर और उनका वो प्रूफ दिखा सकते हैं ना कि हमने लैब्स में रैट्स के ऊपर, रैबिट के ऊपर एटसेट्रा एटसेट्रा हमने टेस्ट किया। आयुर्वेद के अंदर ऐसा केसेस नहीं है, तो इस चीज़ को और बढ़ावा देने के लिए अग्नि को लेकर के आया गया है। ओके, MOU signed between Department of Social Justice and Empowerment and ISKCON under Nasha Mukt Bharat Abhiyan. तो इस्कॉन ने एमओयू साइन किया है Ministry of Social Justice and Empowerment के साथ में, ताकि जो यूथ ड्रग यूसेज में जुड़ा हुआ है उसको उससे बाहर लाया जा सके। और नशा मुक्त भारत अभियान अदरवाइज हम बात करें तो 15 अगस्त 2020 में लॉन्च किया गया था। अब इन दोनों की पार्टनरिंग हुई है इसको और आगे बढ़ाने के लिए। Cabinet approves terms of reference for sixteenth finance commission. अभी फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की जो रिकमेंडेशन है उनके बेसिस पे हम काम कर रहे हैं, लेकिन जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस हैं सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन के, जब कोई बड़ी पिक्चर होती है ना ऐसा लगता है कोई इंसान पीछे खड़ा हुआ है। मुझे दो बार ऐसा हो गया, दैट इज I thought मैं बोल ही दूँ। सो टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या होता है? टर्म्स ऑफ रेफरेंस यानी जब भी कोई कमेटी बनाई जाएगी, कौन कौन होगा उस कमेटी में या उनको आ, किन किस बेसिस पे काम करना है, उनके लिए जो एक विजन दिया जाता है कि इस इस तरीके से आप काम कीजिएगा, तो उसको टर्म्स ऑफ रेफरेंस बोलते हैं। तो टर्म्स ऑफ रेफरेंस अप्रूव हो गए हैं कि जो अब अगली कमेटी आएगी वो किस तरह से काम करेगी एटसेट्रा, और वो होगी सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन। फिर वो अपने रिकमेंडेशन देती है यूजली दो साल के अंदर, और फिर उनको लागू किया जाता है अगले पाँच छः सालों के लिए, यूजली फाइव ईयर्स के लिए। So cabinet approves usually five years के लिए। Cabinet approves terms of reference for sixteenth finance commission. Article 281 है जो कि कहता है कि जब आप फाइनेंस कमीशन सेटअप करते हो तो उससे रिलेटेड जो भी मोडालिटीज़ हैं वो यहाँ पे दी हुई होती हैं। और फाइनेंस कमीशन के जो रिकमेंडेशंस होते हैं वो यूजली इस बारे में होते हैं कि जो टैक्सेस के नेट प्रोसीड्स हैं वो यूनियन टेरिटरी में कितने जाएंगे, स्टेट्स में कितने, मानी डिस्ट्रीब्यूशन उन टैक्स प्रोसीड्स का कितना कैसे होगा। फाइनेंस कमीशन जनरली दो साल लेती है अपनी रिकमेंडेशन को सबमिट करने में। फाइनेंस कमीशन बनेगी, वो सारी चीज़ें जो आपने बोली इस एरिया, उनको जो भी आपने टर्म्स ऑफ रेफरेंस दिए उनके हिसाब से वो पूरा स्टडी करेंगी, रिपोर्ट बनाएंगी, अपनी रिकमेंडेशन देंगी। इसमें दो साल लग जाते हैं। सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन जो है वो अपनी रिपोर्ट देगी बाय 2025 31 अक्टूबर, और इनके जो रिकमेंडेशन है फिर अगर वो अप्रूव कर लिए जाते हैं, ये भी एक पॉइंट होता है, अगर वो एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं गवर्नमेंट के द्वारा तो उनको इम्प्लीमेंटेशन में लाया जाता है अगले पाँच सालों में। तो इस केस में फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 से 2031। फिफ्टींथ, अभी जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन चल रही है वो बनाई गई थी 27 नवंबर 2017 को, ठीक है, और इनके जो रिकमेंडेशन है फाइनेंशियल ईयर 25-26 तक वैलिड है। Then India unveils biogas blending plan to reduce natural gas imports and achieve net zero emissions. अब देखिए, भारत का एक, एक, एक टारगेट है कि हमें 2070 तक, कहाँ गया, चलो हटाओ, कहीं तो लिखा हुआ ही होगा, ओके ये रहा, कि हमें 2070 तक नेट जीरो एमिशंस पे पहुंचना है, यानी कोई भी कार्बन एमिशंस फुटप्रिंट्स वगैरह हम नहीं छोड़ेंगे। और उससे पहले इन्होंने ये भी टारगेट लिया है कि हमें हमारे नेचुरल गैस के जो इंपोर्ट्स हैं, बिकॉज हम बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं जनता ज़्यादा है और हमें इंपोर्ट भी बहुत करना पड़ता है, तो इसका कोई ना कोई ऑल्टरनेटिव हमारे पास होना चाहिए ताकि नेचुरल गैस की इंपोर्ट्स कम हो सके। तो उसके लिए हमने बायोगैस ब्लेंडिंग का प्लान बनाया है कि भाई जो हमारे फ्यूल वगैरह है उसमें बायोगैस को हम ब्लेंड करेंगे, उससे हमें वही बेनिफिट अचीव हो जाएंगे, वही एफिशिएंसी फ्यूल की अचीव हो जाएगी जो नेचुरल गैस जो हम इंपोर्ट करते हैं उससे होती है। अब इसका एक प्लान सामने लाया गया है कि हम ये कैसे अचीव करेंगे, कब कब क्या क्या होगा, ठीक है। तो ये सारी कहानी है, गॉट इट। सो ये डिसाइड किया गया कि फेज्ड इंट्रोडक्शन होगा ब्लेंडिंग का, यानी ये जो ब्लेंडिंग की जाएगी कंप्रेस बायोगैस की विथ नेचुरल गैस, ये फेज्ड मैनर के अंदर की जाएगी। और अल्टीमेट तो मैंने आपको बता दिया भाई, अल्टीमेट एम क्या है, हमारी जो डोमेस्टिक डिमांड है वो पूरी हो जाए, हमारा जो नेचुरल गैस इंपोर्ट पे रिलायंस है वो कम हो जाए, इंडिया का जो कमिटमेंट है 2070 तक नेट जीरो का वो भी पूरा हो सके, इसके चलते इस प्लान को लाया गया। तो फेज़ वन, फेज़ वन में हम क्या करेंगे, बायोगैस ब्लेंडिंग को इंट्रोड्यूस किया जाएगा अप्रैल 2025 में, मैंडेटरी ब्लेंडिंग के तौर पे वन परसेंट ब्लेंडिंग आपको करनी ही करनी है, ठीक है। किसकी ब्लेंडिंग किससे होगी, <laughs> किसकी ब्लेंडिंग किससे होगी? So compress biogas, compressed bio biogas, जी जी सीबीजी, सॉरी सीबीजी जो है उसकी ब्लेंडिंग होगी कंपल्सरी वन परसेंट नेचुरल गैस के साथ में। फेज टू जिसमें ब्लेंडिंग को स्केल अप कर दिया जाएगा, यानी बढ़ा दिया जाएगा, ये 2028 तक हमें कहाँ तक पहुंचानी है ब्लेंडिंग, फाइव परसेंट तक पहुंचानी है, ठीक है, ताकि कम नेचुरल गैस हमें इंपोर्ट करनी पड़े, कम यूज में आएगी, हम ब्लेंडिंग अपनी तरफ से करते चलेंगे। So in addition to biogas blending और भी हम क्या करेंगे, गवर्नमेंट पुश करेगी कि भाई जो सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल है, एस ए एफ जिसे बोलते हैं, सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल, वो भी एयरक्राफ्ट, वो भी यूज होने लग जाए, उसकी भी ब्लेंडिंग होने लग जाए एयरक्राफ्ट टर्बाइन फ्यूल में। और 2027 तक सब्सिक्वेंट, पहले मतलब हम वन परसेंट अचीव करें 2027 तक और धीरे धीरे 2028 तक टू परसेंट एस ए एफ की ब्लेंडिंग होना शुरू हो जाए। नेशनल बायोफ्यूल कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है उसने भी अपनी मंजूरी दे दी है, हामी दे दी है, नॉट दे दिया है कि ये जो ब्लेंडिंग होगी सीबीजी की सीएनजी के साथ में, ट्रांसपोर्टेशन और पाइप्ड गैस जो पीएनजी जिसे हम बोलते हैं, पाइप्ड नेचुरल गैस के लिए उन्होंने हामी भर दी है कि हाँ जी जो हाउस होल्ड्स के लिए पाइप नेचुरल गैस जाती है तो 2025-26 तक हम इसमें भी जो ब्लेंडिंग है वो करके और पाइपलाइंस के थ्रू हम उनको भेज सकते हैं। सो पाइप नेचुरल गैस के लिए भी नॉडिंग मिल चुकी है। अब बात आती है भाई बायोगैस में ऐसा क्या है, क्यों उसकी मिक्सिंग कर रहे हैं हम नेचुरल गैस के साथ में, सीबीजी सीबीजी का इतना हल्ला क्यों है? तो जो बायोगैस है एक एनर्जी रिच गैस है। एनारोबिक डीकम्पोजिशन यानी हवा या ऑक्सीजन के प्रेजेंस के बिना जब डीकम्पोजिशन होता है तो बायोगैस प्रोड्यूस होती है, बायोमास से ये बनती है। तो ये एग्रीकल्चरल रेजिड्यूज वगैरह से भी बनती है, कैटल डंग हो गया, शुगर केन के जो भी बच जाते हैं बगास एंड ऑल, उनसे भी होती है। तो इसको डायरेक्टली आप फ्यूल की तरह भी जला सकते हो और उसको प्योर और अपग्रेड करके और इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड हटा के, हाइड्रोजन सल्फाइड वगैरह हटा के इसको कंप्रेस करके सीबीजी बनता है।
ठीक है, तो बायोगैस तो नेचुरली होती है, उससे आप सीबीजी बनाते हो, और ये जो सीबीजी है इसमें मीथेन का कंटेंट मोर देन 90% होता है, जो कि कमर्शियली अवेलेबल नेचुरल गैस है ना उसके जैसा ही है। समझ गए? तो जब हम हमारे पास इतने सारे कैटल हैं, इतनी एग्रीकल्चर ओरिएंटेड हमारी इकोनॉमी है, तो हमारे पास तो ये सारे रेजिड्यूज बहुत होते हैं। हमें क्या करना है, इस बायोगैस को सीबीजी में कन्वर्ट करना है और फिर उसकी ब्लेंडिंग कर देंगे ताकि हमारा जो लोड है नेचुरल गैस के इम्पोर्ट पे वो कम हो सके। आ गई बात समझ में? हम क्योंकि मेजर कंज्यूमर है नेचुरल गैस के, बहुत इंपोर्ट करते हैं हम। अब ये क्या है भाई? अच्छा <laughs> रुको, अक्टूबर 2018 में गवर्नमेंट ने लॉन्च की थी सतत स्कीम, इसी के कॉन्टेक्स्ट में है, ठीक है। तो सतत स्कीम गवर्नमेंट ने लॉन्च की। अभी सतत स्कीम क्या है? Sustainable alternative towards affordable transportation, और उसमें 5000 सीबीजी प्लांट्स प्लान एनविसेज यानी एनविजन किए गए थे। आपने सोचा था कि 2023 तक हम लगाएंगे ताकि हम 15 मिलियन टन्स ऑफ सीबीजी प्रोड्यूस कर सकें। तो ये एक एडिशनल चीज़ मैंने आपको बता दी है कि भाई सतत स्कीम है वो भी इसी एरिया में काम करती है ताकि नए नए लोगों को, एंटरप्रेन्योर्स को बढ़ावा दे सकें कि आप सीबीजी प्लांट सेटअप कीजिए, ताकि सीबीजी प्लांट होंगे तो हम उनको यूज़ भी करेंगे। हो गए, चलो। APEDA facilitated cashew nut export to 4 countries on NCD। तो APEDA कौन है भाई? ये agriculture and processed food product development authority. तो एग्रीकल्चर से प्रोसेस्ड फूड वगैरह बनाना है ना, और उनको फिर आगे एक्सपोर्ट वगैरह करना, उसके अंदर APEDA का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो APEDA ने फैसिलिटेट किया है कैश्यू नट का एक्सपोर्ट 4 देशों में। कौन कौन से देश हैं जहाँ पे हमने पहुँचाया है? Bangladesh, Qatar, Malaysia and USA। और ये सब कब हुआ? नेशनल कैश्यू डे पे। ये national cashew day important day में मिस हो गया, तो यहाँ पकड़ कर लीजिएगा इसके ऊपर। नेशनल कैश्यू डे कब आता है? 23 नवंबर, 23 नवंबर को आता है नेशनल काजू दिवस, राष्ट्रीय काजू दिवस। सो, इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और एक्सपोर्टर है कैश्यू नट का, और ग्लोबली 15% शेयर हमारा ही जाता है। हम किसके पीछे हैं? बस कोट डी आइवोयर के पीछे। बहुत देर से सवाल नहीं किया, चलो बता दो कॉन्टिनेंट बताओ कोट डी आइवोयर का, कौन से कॉन्टिनेंट में आता है ये, जल्दी बताओ। थर्ड नंबर पे वियतनाम आता है। और इंडिया से जो काजू एक्सपोर्ट होता है वो सबसे ज़्यादा कहाँ एक्सपोर्ट किया जाता है, कहाँ भेजा जाता है? UAE, Netherland, Japan, Saudi Arabia. India की अगर हम बात करें तो कौन से राज्य हैं जो सबसे ज़्यादा काजू उत्पादन करते हैं? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, कर्नाटका, तमिलनाडु, ये मेजर कैश्यू प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं। नेशनल कैश्यू डे मैंने आपको बता ही दिया, 23 नवंबर को आता है। एपीडी, APEDA के चेयरमैन कौन है? अभिषेक देव। अब National News से रिलेटेड शॉर्ट सेक्शन पे आ जाते हैं। ये तो अभी तक हमने वो सारी न्यूज़ देख ली जिसमें डिस्कशन की जरूरत थी, डिटेल की जरूरत थी, बिकॉज डिटेल में से भी क्वेश्चन बन सकते थे। अब वो न्यूज़ देखेंगे जो सिर्फ हेडलाइन हेडलाइन कवर करने से काम चल जाएगा। जैसे कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने अनवील किया एक स्टैचू डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब का सुप्रीम कोर्ट परिसर में कॉन्स्टिट्यूशन डे पे। कॉन्स्टिट्यूशन डे कब आता है जी? 26 नवंबर को, 26 नवंबर को, जिसको लॉ डे भी बोलते हैं। टोल ऑपरेट ट्रांसफर मॉडल पूछ लिया जाए, what is TOT, what is this TOT? So this is toll operate transfer. Toll बनाओ, ऑपरेट करो, ट्रांसफर करो। So national highway authority of India जो एनएचएआई, उसने रिसेंटली दो हाईवेज को मोनेटाइजेशन प्रोडक्ट, जिनका मोनेटाइजेशन प्रोजेक्ट करीब इतना था, इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, उनको टीओटी मोड के ऊपर मतलब प्रोजेक्ट दिए हैं। आप ऐसे समझिए, एनएचएआई ने दो हाईवे प्रोजेक्ट्स दिए हैं टीओटी मॉडल के ऊपर, ठीक है। तो इसलिए टीओटी न्यूज़ में है। टीओटी का फुल फॉर्म होता है टोल ऑपरेट ट्रांसफर, इसी के लिए डाला गया मेनली। तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनर पार्टनरशिप को बढ़ावा देने के लिए, यानी प्राइवेट प्लेयर्स को लाने के लिए, रादर ये कहना बेटर होगा कि प्राइवेट प्लेयर्स को हाईवे सेक्टर में लाने के लिए टीओटी मॉडल को अपनाया जाता है। देन आईआईटी कानपुर ने एक समस्या का निदान दिया कि भाई दिल्ली में जो इतना पोल्यूशन पोल्यूशन होता है, स्मॉग हो जाता है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, पॉल्यूटेंट्स को वॉश कर सकते हैं, डस्ट को वॉश कर सकते हैं हवा में से, कैसे? आर्टिफिशियल रेन क्रिएट करके। तो रेन सीडिंग का जो कंसेप्ट होता है या क्लाउड सीडिंग रादर, वो किसने प्रपोज किया? आईआईटी कानपुर ने किया। और इसके अंदर किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड का इस्तेमाल किया जाता है क्लाउड सीडिंग के अंदर। तो ये केमिकल याद रखिएगा, ठीक है। फिर हर साल सेकेंड नवंबर को पारुमाला पेरोनल फेस्टिवल मनाया जाता है, कहाँ? केरला के अंदर। तो ये स्टेट न्यूज़ में से रह गया था, इसलिए मैंने यहाँ इनकॉर्पोरेट कर दिया। फिर सेवनटीन एडिशन जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का ऑर्गेनाइज किया जाएगा फरवरी के अंदर। मुंद्रा पोर्ट जो है, मुंद्रा पोर्ट कहाँ है जी? गुजरात के अंदर है। ये रहा मुंद्रा पोर्ट, ये गल्फ ऑफ कच्छ है। Mundra port becomes India's first port जिसने 16.1 million tons of cargo handle करके हाईएस्ट एवर वॉल्यूम का रिकॉर्ड बना लिया है। इंडिया के अंदर इतना बड़ा वॉल्यूम ऑफ कार्गो किसी पोर्ट ने हैंडल नहीं किया था। अगली खबर पे आते हैं, धर्मेंद्र प्रधान और जो ऑस्ट्रेलिया के एजुकेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने अनाउंस किया है कि दो ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ के कैंपसेस खोले जाएंगे इंडिया में गिफ्ट सिटी में। पूछ लूँ ये सवाल, बहुत देर से सवाल नहीं पूछा है मैंने, एक और अभी तो बहुत छोटा सा सवाल था। बताइए गिफ्ट सिटी कौन से स्टेट के अंदर है इंडिया में, जल्दी बताओ, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो इंडिया, अगले पॉइंट है, इंडिया ने अप्रूव किया है हंड्रेड परसेंट एफ डी आई कौन से क्षेत्र में? डिफेंस सेक्टर में। क्यों भाई ऐसा क्या कर दिया इंडिया ने? इंडिया ने परमिट कर दिया है स्वीडन के साब को कि वो एक रॉकेट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप कर सकते हैं, और इसी के साथ हंड्रेड परसेंट एफ डी आई इस पर्टिकुलर एरिया में आ जाती है। India accounted for highest number of TB cases in the world in 2022। 2022 में विश्व भर में जहां भी टीबी के केसेस देखे गए, सबसे ज़्यादा भारत में देखे गए। WHO 2023 global TB report ऐसा कहती है। और पूरे विश्व भर का 27%, कितना? 27% टीबी केसेस हमारे पास है। हमने टारगेट ले रखा है 2025 तक टीबी मुक्त बनने का। यू जो डब्ल्यू एच ओ का टारगेट है या मैं बोलूँ यू एन का जो टारगेट है वो 2030 का है, 2030 का है, हमने 2025 ले रखा है और हमारा हाल अभी ये है। चलिए, अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड, खैर मैं नेगेटिव कमेंट पे ख़त्म नहीं करूँगी, काफ़ी सारे स्टेप्स लिए जा रहे हैं इसको ठीक करने के लिए। Let's see, Adani green energy limited जो है वो इंडिया का लार्जेस्ट ग्रीन एनर्जी कंपनी बन गया है। 8.4 गीगावाट इंस्टॉल्ड कैपेसिटी तक पहुंच चुका है ये। और इंडिया सेकेंड एडिशन होस्ट करेगा voice of global south summit का, जो कि एक वर्चुअल फॉर्मेट में होगा और पीएम मोदी इसको होस्ट करेंगे। ठीक है जी, तो ये हो जाता है सारा का सारा National News सेक्शन खत्म। अब हम बढ़ते हैं अगले सेक्शन की तरफ। बैंकिंग नहीं है ये, बैंकिंग एंड फाइनेंस है। और ये सेक्शन ऐसा नहीं है सिर्फ बैंकिंग वाले बच्चों के लिए है, इसमें एक दो न्यूज़ ऐसी होंगी जो मैं आपको बता दूंगी, बाकी बच्चों के लिए भी हैं। बैंकिंग वाले मतलब ये सेक्शन सारे बच्चों के लिए ऐसा मानिए, बैंकिंग वाले बच्चे खास तौर पे जाकर के जो स्पेशली आप लोगों के लिए banking and finance current affair का सेक्शन होता है वो ज़रूर से देखा करिए, तब जाके आपके current affairs पूरे होंगे। चलो जी, RBI allows NRI to buy sovereign green bond. So RBI ने अलाउ कर दिया है कि जो नॉन रेजिडेंट इंडियंस होते हैं वो अब अनरिस्ट्रिक्टेड तौर पे सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स खरीद सकते हैं। ग्रीन बॉन्ड्स क्या होते हैं? ऐसे बॉन्ड्स इशू करती है सरकार जिनसे कि जो मनी रेज किया जाएगा वो किसी ना किसी आ, किसी ना किसी एनवायरनमेंट को बेनिफिट करने वाले प्रोजेक्ट में लगाया जाएगा। तो फिस्कल ईयर 23-24 में अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस कर सकते हैं सोवरेन ग्रीन बॉन्ड्स को एनआरआई जो बाहर रहते हैं लोग। तो सस्टेनेबल फाइनेंसिंग के लिए क्लाइमेट हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, उनसे रिलेटेड होते हैं। ग्रीन बॉन्ड्स फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो कि फंडिंग करते हैं ऐसे प्रोजेक्ट को जो एनवायरनमेंट से जुड़े हुए होते हैं। ठीक है जी, चलिए। Then RBI includes PM Vishwakarma under PIDF scheme. अब देखो जैसे ये न्यूज़ हो गई है ना, सबके काम की होती है, तो ये सेक्शन इसीलिए डाला जाता है जो सबको पढ़ना है, बैंकिंग वाले फिर अलग जाके और पढ़ लीजिएगा। सो आरबीआई ने पीएम विश्वकर्मा स्कीम को जो कि हाल ही में लॉन्च की गई थी पीआईडीएफ स्कीम के अंडर में डाल दिया। अब पीआईडीएफ स्कीम क्या है ये भी समझना पड़ेगा, तो अभी देखते हैं। RBI has extended payments infrastructure development fund. PIDF का फुल फॉर्म पहले तो ये समझ में आ गया, payments infrastructure development fund. Payment का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना यानी डिजिटल पेमेंट का, जो हम यूपीआई वगैरह यूज़ करते हैं ना, आप मोबाइल में, घड़ी में, लैपटॉप में, इन सब में जो आप डिजिटल पेमेंट्स यूज़ करते हो, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने के लिए स्कीम लाई गई थी और इसको एक्सटेंड कर दिया गया है फॉर 2 इयर्स एडिशनल। ठीक है, पीआईडीएफ स्कीम का स्कोप भी बढ़ा दिया गया। अब इसके अंदर में विश्वकर्मा, पीएम विश्वकर्मा स्कीम से रिलेटेड जो भी राशि वाशि पहुंचनी है लोगों तक, उसके लिए भी आप अब इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कीजिए, बिकॉज इसमें आर्टिजन्स, छोटे छोटे कला जो हाथ कर बुनकर क्राफ्ट्समैन होते हैं उनको जोड़ा जा रहा है, है ना, तो उन तक पेमेंट पहुंचना इसी के थ्रू पॉसिबल हो पाएगा। तो payment infrastructure development fund scheme जो है इसको सबसे पहले आरबीआई ने जनवरी 2021 में लॉन्च किया था। ऑब्जेक्टिव क्या था कि number of payment acceptance devices जो हैं वो मल्टीफोल्ड होना हो जाने चाहिए, पर्टिकुलरली टीयर थ्री से टीयर सिक्स सिटीज़ में। मेजर सिटीज़ में तो होता ही है, मेट्रो वगैरह में। टीयर थ्री से टीयर सिक्स सिटीज़ जो होती हैं वहाँ पे आप पूरा डिजिटल पेमेंट का सिस्टम सारा लेकर के आइए, स्पेशली नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में भी। ठीक है, पीएम विश्वकर्मा स्कीम पढ़ चुके हैं कई बार। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सत्रह सितंबर विश्वकर्मा जयंती 2023 को लॉन्च किया गया था। पाँच सालों के लिए इसको लॉन्च किया गया है। छोटे छोटे जो बिजनेस होते हैं, आर्टिस्ट होते हैं, क्राफ्ट्समैन होते हैं, उनको सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, जिसके तहत ट्रेनिंग भी होगी और सपोर्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा, फाइनेंशियल हेल्प भी दी जाएगी, उसके लिए लॉन्च की गई। ठीक है, सिडबी लॉन्चेस संपूर्ण MSME economic activity index with Jakota. अब ये क्या है? सो, इसको बिल्कुल बेसिक से समझ लीजिए कि इंडिया के अंदर जो एमएसएमईज है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज हैं, जो कि हमारे ग्रॉस वैल्यू एडेड, ओवरऑल जो ग्रॉस वैल्यू एडेड होता है कंट्री का, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो उस वो कैसा परफॉर्म कर रहा है हमारा पूरा एमएसएमई सेक्टर, उसको ट्रैक करने के लिए, यानी उसका इंडेक्स है ना, उसका उसकी रैंकिंग वगैरह, उसकी रिपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए सिडबी ने संपूर्ण MSME economic activity index launch किया है जकोटा के साथ मिलकर के। बस इतना ही ध्यान रखना है, इसमें और कुछ नहीं जाना है। डिटेल वाले बहुत बार बोल चुके, वो वाले वीडियोस देखेंगे। ऑब्वियसली बैंकिंग वाले बच्चों को न्यूज़ की डेप्थ में जाना पड़ेगा, इकोनॉमिक न्यूज़ की, बैंकिंग न्यूज़ की, तो वो वहाँ मिलेगा अलग से, बिकॉज बाकी सारे बच्चों के काम का नहीं है। सिडबी की हम बात करें तो नाइनटीन नाइंटी में बना था, लखनऊ यूपी में हेडक्वार्टर्ड है। India international monetary fund IMF ने के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने अप्रूव किया है fifty percent quota increase. So IMF के अंदर जो भी नेशंस uh, होते हैं, जो उसके मेंबर्स होते हैं, उनको कोई ना कोई कोटा मिला हुआ होता है फॉर स्पेशल ड्राइंग राइट्स। तो जैसे इंडिया की अगर हम बात करें तो हमारा जो शेयर है टू पॉइंट सेवन फाइव है। अभी एक रीसेंट अप्रूवल आया है आईएमएफ का कि जो कोटा है एलोकेटेड वो फिफ्टी परसेंट तक बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो करंट कोटा के प्रपोर्शन में फिफ्टी परसेंट इंक्रीज कर दिया जाएगा। आईएमएफ के स्टैटिस्टिक्स देख लीजिए, नाइनटीन फोर्टी फाइव में बना था, वॉशिंगटन डीसी मैंने आपको बता रखा है कि यूएन रिलेटेड जो भी ऑर्गेनाइजेशन होती है, स्पेशलाइज एजेंसी हो, ऑर्गन्स हो, व्हाटएवर, तो अगर मनी से रिलेटेड है तो वॉशिंगटन डीसी में ही हेडक्वार्टर्ड होगा। मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा हैं, then first deputy MD Gita Gopinath है, इंडियन ओरिजिन की हैं, चीफ इकोनॉमिस्ट पेरे ओलिवर गोरेंकैस हैं फ्रांस के। पेनी ड्रॉप वेरिफिकेशन क्या है? What is penny drop verification? So जो पीएफआरडीए है, अब ये कौन है? So pension fund regularity regulate regularity and development रेगुलेटरी, टंग ट्विस्ट ही हो गया, रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी जो होती है, जो पेंशन वगैरह सारी और पीएफ फंड मैनेज करती है, उन्होंने एक पेनी ड्रॉप वेरिफिकेशन का मैंडेट ला दिया है, यानी कंपलसरी कर दिया है। अगर आप अपने फंड्स विड्रॉ करवाना चाह रहे हो नेशनल पेंशन स्कीम से, अटल पेंशन योजना से, या फिर आप अपने बैंक खाते में कुछ भी मॉडिफिकेशन करवाना चाह रहे हो, तो पेनी ड्रॉप वेरिफिकेशन होगा। अब ये क्या होता है पेनी ड्रॉप वेरिफिकेशन? ऐसे समझिए कि बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि हाँ भाई सही जा रही है चीज़ें। सो, आपके जो एक्टिव सेविंग बैंक अकाउंट है उससे आपका bank account number, name, PAN card, ये सब कुछ मैच किया जाएगा, डॉक्यूमेंट सारे चेक किए जाएंगे, तभी आपको कुछ भी पैसा मिलेगा या तभी आपके बैंक अकाउंट में कोई चेंजेस होंगे। This is penny drop verification. ठीक है, लास्ट आ जाते हैं short news from banking and finance. तो SBI reduces minimum issue size for social stock exchange 1 crore से 50 लाख। अब देखो जो सेबी है उसने रिड्यूस कर दिया है कि मिनिमम इशू का साइज जो होता है ना, वैसे 1 करोड़ होता है, लेकिन अब इतना इन्वेस्टर देना ही नहीं चाह रहा है, तो हमने 50 लाख रुपए कर दिया है कि 50 लाख तक सोशल स्टॉक एक्सचेंज जो है वो इश्यूज लेकर के आ सकता है। India to become world third largest economy by 2027। हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं सीतारमन जी, उन्होंने प्रोडिक्ट किया है कि भाई 2027 तक हम थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएंगे, जापान जर्मनी को हम पीछे छोड़ देंगे। इंडिया की जो इकोनॉमी है उसने ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, उसका जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट था वो 4 ट्रिलियन मार्क नॉमिनल टर्म्स में क्रॉस कर गया था पहली बार, और ये भी न्यूज़ में आ जाता है। जाते जाते एक सवाल आपके लिए, ठीक है, इसका आंसर आपको सब्सिक्वेंट वीडियोस में मिल जाएगा, पर अगेन खाली हाथ नहीं छोड़ेंगे आपको, है ना। तो खाली हाथ आए भी नहीं थे, सवाल लेकर के मैं आई थी आपको देने के लिए, और खाली हाथ छोड़ के भी नहीं जाऊंगी, क्वेश्चन देके जा रही हूँ, आंसर कीजिए। चलिए, Infuse mission is associated with which space agency, यानी कि इन्फ्यूज मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी से संबंधित है, कौन सी स्पेस एजेंसी है जो इन्फ्यूज मिशन से जुड़ी हुई है। जवाब आता है तो लिखिए, नहीं आता तो ढूंढिए और लिखिए। I want your answers, I want your feedback, I want your if any subject request, topic request, या किसी अभी अगर आपने कोई एग्जाम्स दिए हों और कैसा परफॉर्म किया है, जो भी कुछ पढ़ रहे हो वहाँ से क्या सपोर्ट मिला है, जो भी कुछ बातचीत करनी है, do write down in the comment section, do send us app chats, do write mails to us. Instagram पे आप लिख सकते हो parcham अंडरस्कोर क्लासेस, या मेरा है Richa Sharma 2325। कम्युनिकेशन में रहिए, because that is the best way of knowing each other, right. चलिए, on this note I take your leave, जल्दी मिलेंगे अगले सेशन में। Until then take good care of yourself, bye bye.